September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? tarot lovers triple one पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। तो गाइस कलेक्टिव रीडिंग लेकर आई हूँ और आज हम देखेंगे you versus them की रीडिंग, यानी कि आप और आपके पर्सन, आप और आपके पार्टनर आखिर में सोच क्या रहे हो। आप दोनों के मन की जो सीक्रेट फीलिंग्स है, गुप्त भावनाएं हैं, जो आप महसूस तो करते हो, जो आपके पर्सन महसूस तो करते हैं, पर एक दूसरे को बता नहीं पा रहे हो। कुछ झिझक है आप दोनों के अंदर, कुछ रिश्ते में रिश्ते में जो है ऐसा टर्निंग पॉइंट आया है, रिश्ते ने कुछ ऐसी करवट ली है, रास्ते मुड़े हैं आप दोनों के, जिसकी वजह से भावनाएं होते हुए भी एक दूसरे के साथ बोलना आप दोनों पसंद नहीं कर रहे या फिर बोलचाल आप दोनों की बंद हुई है। तो गुप्त भावनाओं पर you versus them की जो है यहाँ पर आज रीडिंग मैं कर रही हूँ, कलेक्टिव रीडिंग कर रही हूँ। तो सबसे पहले मुझे आपकी ही भावनाएं देखनी है कि सीक्रेटली, चोरी चोरी, चुपके चुपके, दबी दबी जो आपकी भावनाएं हैं, फीलिंग है, वो क्या है। उसके बाद आपके पार्टनर की भी सेम वैसे ही मैं रीडिंग करने वाली हूँ, तो देख लेना अगर आपकी फीलिंग मैच होती है तो आपके पार्टनर की भी होगी, अगर आपकी ही मैच नहीं हुई तो फिर जाकर आपके पार्टनर की रीडिंग देखने का कोई अर्थ नहीं बनता है। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि प्लीज़ आप जो है पॉजिटिव एनर्जी में रहिए, मैनिफेस्टेशन, दुआएं, प्रेयर्स आप कर लीजिएगा इस, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आप दोनों की you versus them की कलेक्टिव रीडिंग, सीक्रेट फीलिंग्स यानी कि गुप्त भावनाएं। आपके लिए मैं इस डेक का इस्तेमाल कर रही हूं और आपके पार्टनर के लिए दूसरे डेक का इस्तेमाल करूंगी, ठीक है। तो सबसे पहले इस डेक से भी पहले यूनिवर्स की तरफ से देख लेते हैं कि यूनिवर्स को आपके अंदर क्या नजर आ रहा है। यूनिवर्स हमें बताइए <clears throat> इनकी छुपी हुई, दबी हुई, गुमसुम सी गुप्त भावनाओं में आखिर आपको क्या नजर आ रहा है। खुलकर इनकी एनर्जीज हमें बताइए universe. We are the world, number ten की एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है। एक और साइलेंस। तो सीक्रेट फीलिंग की हम बात कर रहे हैं आज की रीडिंग में और सीक्रेट फीलिंग्स में ही आ गया साइलेंस का कार्ड। तो चलिए नंबर सेवनटीन और नंबर टेन आज के लिए आपके लिए खास नंबर्स ईश्वर ने भेजे हैं। तो इन दो कार्ड्स का अर्थ आपको समझा देते हैं। आपकी सीक्रेट फीलिंग्स में अभी भी यही है कि तुम मेरे हो, तुम हमेशा के लिए मेरे ही थे और तुम हमेशा के लिए मेरे ही रहोगे। तुमसे मेरी दुनिया है, तुमसे मेरा भविष्य है, तुमसे मेरी खुशियां हैं, तुमसे मेरा सब कुछ है। यानी कि आप अभी भी अपने सीक्रेट फीलिंग्स में अपने पर्सन को अपना मान रहे हो। आप इसे, इस इंसान को अपनी तकदीर, अपनी अपनी दुनिया, अपना संसार इस व्यक्ति को मान रहे हो। आपको लग रहा है कि ये व्यक्ति आपकी ज़िंदगी में ऐसे ही नहीं आया है, इसके पीछे कोई मकसद है, है ना। ये व्यक्ति अगर आपकी ज़िंदगी से जुड़ा है, आपके साथ रिश्ते में जुड़ा है, तो इसके पीछे कोई बहुत बड़ा यूनिवर्स का मकसद है। आप इस इंसान को अपनी ज़िंदगी और अपनी दुनिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा मानते हो और शायद इस हिस्से के आज आपके साथ ना हो पाने की वजह से आपके अंदर एक चुप्पी, खामोशी ने घर कर लिया है। आप बिल्कुल एक ऐसे परिस्थिति से अभी गुजर रहे हो जहां पर आपकी ज़िंदगी में आपको अंधेरा नज़र आता है, आपको ग्रहण नज़र आता है, आपको चीज़ें बदली हुई नज़र आती है, आपको सन्नाटा नज़र आता है। कई लोग यहाँ पर ऐसे भी नज़र आते हो जो आपके पर्सन से बोल नहीं पा रहे हो। अपने मन की जो ये फीलिंग है कि आप इनके लिए कितना मैटर करते हो, है ना, ये पर्सन आपकी ज़िंदगी में कितना खास है, कितना वैल्यू रखता है। आपने इस इंसान के अलावा कुछ भी सोचने और समझने में से जो है इनकार कर दिया है, पर ये सारी जो आपकी फीलिंग है, ये फीलिंग को जो है आपने अपने मन के अंदर कैद कर रखा है, आपने अपनी जुबान को सिल रखा है, क्योंकि आपको लगता है, आपको खुद को भी ऐसा लगता है कि आपके और आपके पर्सन के बीच में अभी बहुत सारा डिस्टेंस है, बहुत सारी दूरी है, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप कह नहीं पा रहे हो और शायद आपके पर्सन उसे समझ नहीं पा रहे हैं। तो बुरा वक्त, बुरा समय और एक बहुत अंधकार वाला जो है लाइफ आपका अभी चल रहा है। और इससे ये भी समझ में आता है कि आप में से कई सारे लोग ऐसे हो जो कमिटमेंट को लेकर परेशान हो। आपके पर्सन ने आपके आपके साथ किए गए उन तमाम वादों को, उन सपनों को, उन ख्वाहिशों को पूरा नहीं किया है जिस सपने का आप इंतज़ार कर रहे थे। आपको लग रहा था कि आपके पर्सन आपको इसी तरीके से अपनी ज़िंदगी का एक हिस्सा बनाएंगे, अपनी दुनिया का एक हिस्सा बनाएंगे, पर कहीं ना कहीं शायद ये एक अधूरी कहानी रह गई जिसने आपको सन्नाटे में जो है धकेल दिया है, जिसने आपको खामोश रहने पर मजबूर कर दिया है, जिसने आपकी ज़िंदगी को अंधेरा कर दिया है। पर आपको ये ध्यान दे देना है कि यहाँ पर जो we are the world का कार्ड आया है, ये भले ही आपकी गुप्त फीलिंग में है, पर आपको ये सोचना है कि ये जो है वर्ल्ड का कार्ड जो होता है, साइकिल का कार्ड होता है, यानी कि ये एक जीवन चक्र है, ये एक जीवन का समय है जो चल रहा है और इस जीवन के चक्र में आप अकेले नहीं हो, क्योंकि ऑलरेडी आपके सामने ये शब्द जो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है, जो वी वाला शब्द आया है, हम वाला शब्द आया है कि हम दोनों एक दूसरे की दुनिया है और यूनिवर्स इस दुनिया को है ना एक करके ही रहेगी, आप दोनों को इस समय चक्र में फिर से जो है बांध कर ही रहेगी। तो ये आपका फ्यूचर भी निकल कर आया है यूनिवर्स की तरफ से। तो ये सन्नाटा, ये गहरी खामोशी, ये अंधेरापन, ये दुख, ये तकलीफें जो भी अभी आप भुगत रहे हो गाइस, ये समय चक्र का एक हिस्सा है, एक एक दौर है, एक एक वक्त है जो गुजर जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब देखते हैं tarot से आपके लिए क्या है।
अगर ये दो कार्ड्स आपकी एनर्जी से मैच हुई है तो आप रीडिंग कंटिन्यू कीजिए। अगर आपको लगता है कि आपके पर्सन में आपकी दुनिया बसती है, अगर आपको लगता है कि आपके पर्सन में आपकी ख्वाहिशें बसती है, आप इस इंसान से जुदा नहीं हो पाते हो, ये अगर सच्चाई है, है ना, और इस इंसान के ना होने पर आप ज़िंदगी में जो है खामोश हो गए हो, किसी से बोलना नहीं है, बातें नहीं करना है, शेयर नहीं करना है, हमेशा गुमसुम रहना है, बस इस बात का इंतज़ार करना है कि कब जो है आ, ये जो बुरा समय है, ग्रहण है आपके और आपके पर्सन्स के बीच से हटे, कब इनकी तरफ से आपको कमिटमेंट मिले। अगर आप इन सारी चीज़ों को अपने मन के अंदर दबाए बैठे हो तो ये रीडिंग आपकी है गाइस। देखना तो ये है कि जैसा आप महसूस कर रहे हो कि आपके पार्टनर भी ऐसा ही कुछ महसूस कर रहे हैं, हमें ये देखना है। पर सबसे पहले आपके आपको डिटेल में समझ ले, आपके बारे में जानकारी ले ले। स्ट्रेंथ, लियो की एनर्जी यहाँ पर आई है निकलकर। जजमेंट, वाओ, दो बड़े कार्ड्स, दो बड़ी एनर्जी आपके लिए आई है। मजीद फिर से तीसरा बड़ा कार्ड आया है। आप छोटा मोटा कुछ मांग नहीं रहे हो, आप आपकी जो इच्छाएं हैं, आपकी जो ख्वाहिशें हैं वो बहुत बड़ी है गाइस इस रिलेशनशिप को लेकर। देख लीजिए फिर से मेजर अरकाना, आपकी तो तकदीर बहुत ही स्ट्रांग है, आपका भाग्य बहुत स्ट्रांग है guys. Major arcana, wow. Minor cards मुझे कुछ दिख नहीं रहे हैं अभी तक, शायद अब आए। एस ऑफ पेंटिकल्स आ गया, ये माइनर कार्ड है। आपकी सीक्रेट फीलिंग्स में क्या है? टू ऑफ सोर्ड्स और बॉटम की एनर्जी में फाइव ऑफ वैंड्स की एनर्जी आई है। तो चलिए अब साइन और एलिमेंट मेजर अरकाना बहुत सारे आए हैं, इसीलिए मैं आपको मेजर अरकाना के बारे में बता दूं। यहाँ पर लियो की एनर्जी आज देखो, दो डबल लियो है आज। सन की एनर्जी भी लियो होती है और स्ट्रेंथ की एनर्जी भी लियो यहाँ पर निकल कर आई है। बाकी सारे कार्ड जो है माइनर, ये जो इस मैजिशियन और जजमेंट का कार्ड है ये यूनिवर्स की तरफ से बड़ा कार्ड होता है, मेजर अरकाना नहीं है, फिर भी बहुत मतलब इस छोटे कार्ड से बड़ा होता है कार्ड क्योंकि यूनिवर्स की एनर्जी होती है। बाकी माइनर अरकाना से यहाँ पर निकल कर आए हैं। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि आपकी सीक्रेट फीलिंग्स में क्या है। तो सबसे पहले कमज़ोर रिश्ते रिश्ते को लेकर थोड़ा सा दर्द आपके अंदर नजर आता है, क्योंकि जहाँ पर स्ट्रेंथ का कार्ड आया है, आप हमेशा अपने पर्सन के बारे में जब भी सोचते हो ना तो आपके मन में शायद यही एक ख्याल आता है कि मेरा पार्टनर इतना कमज़ोर क्यों है, हम दोनों का रिश्ता इतना आखिर कमज़ोर क्यों पड़ गया। आपने हमेशा चाहा था, आपने हमेशा यही उम्मीदें रखी होगी इस पर्सन से कि जैसा भी ज़िंदगी में आ, मोड़ क्यों ना आए, रिश्ते में जैसे भी तकलीफ़ें क्यों ना आए, ये व्यक्ति आपका साथ नहीं छोड़ेगा, ये व्यक्ति आपके लिए लड़ेगा, ये व्यक्ति आपके लिए हिम्मत दिखाएगा, ये व्यक्ति सारी चीज़ों को छोड़कर भी आपका साथ कभी नहीं छोड़ेगा, क्योंकि आपने इस व्यक्ति को अपने जीवन में सबसे ऊपर वाला हिस्सा आपने इस व्यक्ति को माना है। क्योंकि we are the world का मतलब ही होता है कि दुनिया गई इधर उधर, परिवार से कोई कुछ मिले ना मिले, पैसों से कुछ मिले ना मिले, इस इंसान का हाथ अगर आपको मिल जाए और इस इंसान का साथ अगर आपको मिल जाए तो इससे बड़ी बात आपके लिए शायद कुछ नहीं थी। पर ये व्यक्ति कहीं ना कहीं हर मामले में, हर चीज़ में जो है कमज़ोर पड़ता गया और आपको इसी बात का शायद बहुत जो है मन में दर्द होता है कि दुनिया के लिए तो इसने बहुत कुछ कर लिया, लोगों के लिए इस व्यक्ति ने हर कदम उठा लिया, लोगों के लिए लड़ा भी, लोगों के लिए झगड़ा भी, लोगों को खुश करने के लिए इसने बहुत कुछ किया, पर जब मेरी बात आई, जब मेरी बारी आई और मेरे रिश्ते की बात आई तो ये व्यक्ति हमेशा जो है कमज़ोर पड़ पड़ गया और इस व्यक्ति ने इस रिश्ते को मजबूत बनाने के लिए कुछ भी नहीं किया। तो ये एक आपकी मेन सीक्रेट फीलिंग्स है जिसमें आपके पर्सन की कमज़ोरी, नाकामयाबी और रिश्ते के लिए कुछ नहीं कर पाना नज़र आता है। दूसरी तरफ आया है जजमेंट का कार्ड और जजमेंट की एनर्जी हमें बता रही है कि क्यों आपको ऐसा लगता है कि ये इस व्यक्ति ने नाइंसाफ़ी कर दी, इस व्यक्ति का फैसला आपके लिए नहीं था, चाहे वो फैसला अच्छा था चाहे वो बुरा था, इस व्यक्ति ने कभी आपके साथ इंसाफ नहीं किया। आप ईश्वर से यही दुआ कर रहे हो, आप ईश्वर से यही प्रार्थना कर रहे हो कि पहले तो आपके पर्सन को शक्ति मिले कि वो जो है आपके रिश्ते को मजबूत बनाने के लिए कुछ एक्शन ले, कुछ करे आपके रिश्ते को बेहतर बनाने के लिए। तो दूसरा यहाँ पर आपको जो है आपके पर्सन की तरफ से भी और ईश्वर की तरफ से भी फैसला चाहिए, क्योंकि आप इस फैसले से खुश नहीं हो, क्योंकि आपने तो अपनी सारी ज़िंदगी की जो जमा पूंजी होती है, जो प्यार होता है, जो एहसास होता है, आपने एक इंसान पर, एक बंदे पर लुटा दिया है। और इतना कुछ इतना कुछ लुटाने के बाद भी अगर आप मजबूत हो पर आपके पार्टनर आपके लिए लड़ नहीं पा रहे हैं, तो ऐसे में जो है ये बात बहुत नॉर्मल है कि कोई भी इंसान यही समझेगा है ना कि मेरे साथ गलत हो गया है ना, मेरे साथ बेईमानी हो गई, मेरे साथ जो है ईश्वर ने भी जो है अच्छा फैसला नहीं किया, मेरे पार्टनर भी मेरे प्यार को समझ नहीं पाया। आप इस इंसान से रीयूनियन भी चाहते हो, because judgement का कार्ड हमेशा रीयूनियन की एनर्जी भी होती है। आपको फैसला कैसा चाहिए? आपको फैसला रीयूनियन में चाहिए। आप ये आप कुछ और नहीं मांग रहे अपने पार्टनर से या अपने ईश्वर से, आप बस यही कह रहे हो कि मेरा जो है अपने पार्टनर के साथ फिर से रिश्ता पहले की तरह बन जाए, मेरा पार्टनर जो है मजबूत बनकर मुझे सहारा देने के लिए, मेरे प्यार को एक्सेप्ट करने के लिए मजबूती के साथ आए और मेरे साथ जो है फिर से एक रिश्ते में वापस आ जाए, शामिल हो जाए। एस ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है। आपके लिए ये रिश्ता अभी भी बहुत मायने रखता है गाइज। आपके लिए ये रिश्ता अभी भी पैसों से ऊपर है, बड़े बंगले या घर से ऊपर है, ढेर सारे बैंक बैलेंस से ऊपर है। आप इस व्यक्ति को इस तरीके कहते हैं ना पेडेस्ट्रल, एक इंग्लिश में एक वर्ड है पेडेस्ट्रल, यानी कि सर पर बिठाना या सर के सर का ताज। आपके लिए ये व्यक्ति और ये रिश्ता ऐसा ही है जैसे कि ये आपके सर का ताज हो। आप इसे खोना नहीं चाहते, आप इसे गुमाना नहीं चाहते। आप चाहते हो कि आपके पर्सन इस रिश्ते की वैल्यू को समझे, इस रिश्ते की कीमत को समझे और साथ ही साथ आप इस व्यक्ति के साथ एक नई शुरुआत, न्यू बिगनिंग भी चाह रहे हो और एक इज्जत के साथ चाह रहे हो, क्योंकि पहले आपको इज्जत मिली नहीं है ना, क्योंकि रिश्ता ही कमज़ोर था, आपके पर्सन ही कमज़ोर थे, गलत फैसला ले लिया इस व्यक्ति ने, है ना। आपसे रियूनियन जो है, अगर आप अभी रियूनियन की इच्छाएं कर रहे हो, इसका मतलब ही है कि इसने आपको ठुकरा दिया है। तो जो भी हो, रिस्पेक्ट, वैल्यू, लव और रियूनियन जो है आपकी सीक्रेट फीलिंग्स में नजर आती है। साथ ही साथ इस पर्सन की कुछ बातों ने या इस पर्सन के कुछ एक्शन ने आपको बहुत कंफ्यूज में भी डाल कंफ्यूजन में भी डाल रखा है। टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी यहीं पर यही दिखाती है कि आपका माइंड, आपका हार्ट, आपके ज़िंदगी के फैसले आप कुछ भी नहीं ले पा रहे हो। आप बहुत ज़्यादा घबराहट में हो, आप बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में हो। आपको ये नहीं सूझ रहा कि आने वाले पल में आपको क्या करना है, आने वाले समय में आपके भाग्य में क्या लिखा हुआ है, आपको किस तरफ कदम बढ़ाने चाहिए, आपको इस रिश्ते को लेकर क्या करना चाहिए, आप कुछ भी नहीं समझ पा रहे हो। You are totally in a dark place. आप एक अंधेरी जगह पर हो जहाँ पर आपके आपको जो है बिल्कुल आंखों पर पट्टी बांध कर छोड़ दिया गया है और कहा गया है कि अब तुम अपना रास्ता खुद तय कर लो। पर आप उस रास्ते तय करने की आप उस अभी जो है उस मुकाम पर आप हो ही नहीं, बिल्कुल कंफ्यूज्ड हो और बिल्कुल जो है कुछ कर नहीं पा रहे हो, डिसाइड नहीं कर पा रहे हो। फाइव ऑफ वैंड्स की एनर्जी यहाँ पर बॉटम में आई हुई है और ये एनर्जी हमें बता रही है कि ज़िंदगी कितनी परेशान है आपकी। ज़िंदगी मानो ऐसा लग रहा है कि ज़िंदगी में एक के बाद दूसरे दूसरी जो है नाकामयाबी आपको मिलती ही जा रही है। लड़ाइयाँ होना, झगड़े होना, लोगों के साथ मिसअंडरस्टैंडिंग का हो जाना, लोग आपको नहीं समझ पा रहे हैं या फिर आप लोगों को नहीं समझ पा रहे हो। हर मतलब एक रिश्ता ऐसे टूटा है आपका जिसकी वजह से आपकी बुनियाद ही हिल गई है। यहाँ पर आपकी ज़िंदगी ही खतरे में मुझे नज़र आती है। आपको तो यहाँ पर सारे के सारे लोग अपने जो है दुश्मन नज़र आते हैं। आपको लगता है कि आपके अच्छे के बारे में कोई सोच नहीं रहा, आपकी भलाई के बारे में कोई सोच नहीं रहा, मतलब हर दूसरा पर्सन अब आपको जो है दुश्मन की तरह नजर आता है। आपको किसी पर भरोसा, ट्रस्ट नहीं लग रहा। आप आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे लोग हैं और ये सारे के सारे लोग मेरे खिलाफ हैं, मुझे इनसे लड़ना है। तो आप ना लोगों को दुश्मन की तरह देख रहे हो। आपके अंदर एक कड़वाहट मुझे नज़र आती है, उदासीनता नज़र आती है। आगे बढ़ने की चाहत भी है पर आगे बढ़ पाने की आगे बढ़ पाने का हौसला आपको नहीं मिल पा रहा, आपको जो है अच्छी हेल्प भी नहीं मिल पा रही किसी से भी। तो एक बहुत ही जो है एक कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन, जहाँ पर प्यार भी नहीं है, दूसरों का साथ भी नहीं है, दूसरों पर भरोसा भी करे तो कैसे करे, क्योंकि पहले ही आपका ऑलरेडी भरोसा टूट चुका है। तो ऐसी अवस्था में मैं देख रही हूँ कि आप यहाँ पर मैजिशियन का जो कार्ड आया है, ये मैजिशियन का कार्ड बताता है कि आपने आ, मतलब आ, कई लोगों से भले ही आपका विश्वास, आपका बिलीव, आपका ट्रस्ट टूटा है, पर आप ईश्वर से अभी भी भरोसा लगाए बैठे हो। आप मैनिफेस्टेशन भी करते हो, आप ईश्वर से रो रो कर आप दुआएं मांग रहे हो कि आपके पोर्शन में वो शक्ति आए, आपके पोर्शन में जो है वो स्ट्रेंथ आए कि वो आपको अपना ले या आपके साथ आकर जो है आपकी गृहस्थी बसा ले, आपके साथ दुनिया बसा ले, आपको अपनी दुनिया में जो है एक अहम हिस्सा आपको बनाए, जगह वो आपको दे। तो आपकी मैनिफेस्टेशन में मैं देख रही हूँ कि बहुत पावर भी है, है ना। आप <clears throat> इतने ज़्यादा दुखी हो, इतने तकलीफ में हो कि शायद कहीं ना कहीं आपकी दुआएं सच्ची है, आपकी दुआएं ईश्वर भी, भी जो है सुन रहे हैं, समझ रहे हैं। आने वाले समय में मैं देख रही हूँ कि आपके ऊपर बहुत बड़ी जो है एक पावर, क्योंकि ये मैजिशियन हमेशा पावर का कार्ड होता है, जो पावर हमें एंजल के द्वारा मिलती है, है ना। आप आप किसी को भी अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हो। जो लोग अभी आपसे भाग रहे हैं, जो पर्सन अभी आपसे भाग रहा है, जो पर्सन आपके तरफ ध्यान नहीं दे रहा, आप में वो शक्ति आने वाली है, क्योंकि एंजल आपको वो सारी चीज़ें, वो सारा स्ट्रेंथ प्रदान कर रहे हैं that you can attract anyone. आप इस इंसान को डेफिनेटली अट्रैक्ट कर रहे हो अपनी तरफ, है ना। प्रेयर्स करके अट्रैक्ट कर रहे हो, मैनिफेस्टेशन करके अट्रैक्ट कर रहे हो, क्योंकि आपको इसके साथ रियूनियन चाहिए और इसके साथ आपकी खुशियां भी बसती है। सन का कार्ड यहाँ पर आया है और सन का कार्ड बताता है इस इंसान के साथ देखो ना आपकी कितनी सारी उम्मीदें जुड़ी हुई है। आ, खुश खुश रहना चाहते हो इसके साथ, जिंदगी को जीना चाहते हो, जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हो, परिवार का सपना संजोए हुए हो, बच्चों का सपना संजोए हुए हो, इसके साथ घूमना चाहते हो, इसके साथ जिंदगी के हसीन पलों को आप जीना चाहते हो, सक्सेस आप इस व्यक्ति के साथ चाह रहे हो और साथ ही साथ चाह रहे हो कि ये व्यक्ति बहुत सारी चीज़ें आपसे छुपा भी रहा है और आप चाहते हो कि वो चीज़ें ना छुपाए, वो व्यक्ति आपके सामने आकर हर चीज़ को बताए, चाहे वो बुरी बात है, चाहे वो अच्छी बात है, चाहे इनका वो गलत फैसला है, मतलब आकर आपके सामने एक्सेप्ट करे, आपको शेयर करे, आपको बताए कि ये चीज़ें हुई है और ऐसे हुई है, इस कारण से हुई है। आपको पर्दे में ना रखे, आपको आपके सामने जो धुंध है उसे वो व्यक्ति हटाए। तो क्लैरिटी भी इस रिलेशनशिप को लेकर खुशियों के साथ आप मांग रहे हो। और ये अच्छी बात यही है कि यहाँ पर जो मेजर अरकाना आए हैं वो यही बताते हैं कि जिस चीज़ की आपको इच्छा है समय के साथ, क्योंकि डिवाइन टाइमिंग यहाँ पर आ रहा है, साइकिल चला चला है, घुमा है, जीवन चक्र घुमा है, तो जीवन चक्र हमेशा आपको अंधेरे में रखेगा नहीं, हमेशा आपको उलझनों में रखेगा नहीं, हमेशा ऐसा नहीं होगा कि आप जो मांग रहे हो वो पूरा नहीं होगा। ये समय चक्र आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें लेकर भी आ रहा है।
जैसे कि जजमेंट लेकर आ रहा है, फैसला, रीयूनियन लेकर आ रहा है, साथ ही साथ आपकी आपकी जो मांगी हुई विशेष है वो भी पूरी हो रही है। आप में वो पावर होने वाला है। आप बहुत जल्दी अपने पर्सन को अपनी तरफ अट्रैक्ट भी करने वाले हो, आकर्षित भी करने वाले हो और गुड न्यूज़ अनएक्सपेक्टेड वे में, यानी कि अचानक से ही आपकी ज़िंदगी यहाँ पर बदल भी रही है इस कार्ड के ज़रिए और नई शुरुआत भी होगी। कुछ चीज़ों को लेकर कन्फ्यूजन है, ये कन्फ्यूजन ये सन का कार्ड क्लियर कर देगा। समझ गए गाइज? तो ये तो थी आपकी सीक्रेट फीलिंग्स। अब आपके पर्सन की भी हम देखेंगे कि वहाँ क्या चल रहा है, क्या इसके बिल्कुल विपरीत चीज़ें चल रही है, आप चाह रहे हो ये और वो कुछ और महसूस कर रहे हैं, क्या है उनकी गुप्त भावनाओं में। तो फटाफट से चलिए अब देखते हैं आपके पर्सन की energies. Hey guys, welcome back. तो अब आ रही है आपके पार्टनर की सीक्रेट फीलिंग्स को चेक करने की। देखते हैं ये व्यक्ति आखिर आ, किस एनर्जी में है और वो जैसा महसूस कर रहा है, क्या उसका लेना देना आपकी एनर्जी से है, क्या एक जैसी भावनाएं हैं या कुछ और चीज़ें चल रही है। सबसे पहले यूनिवर्स की तरफ से ही हम देखेंगे। <clears throat> Universe हमें बताइए इनके अंदर आपको क्या नज़र आता है, क्या छिपा रहा है, क्या दिखा रहा है। माइंड, वाव, डेथ की एनर्जी, ट्रांसफॉर्मेशन, बहुत खूबसूरत एनर्जीज आई है आपके पार्टनर की। तो चलिए अब आपको बताते हैं नंबर थर्टीन आज इम्पॉर्टेंट है। तो इन दो कार्ड्स का मतलब क्या है, सबसे पहले बता दूं कि दिमाग तो इस व्यक्ति का बिल्कुल हिला हुआ है। कहते हैं ना, जिस तरीके से आपका दिमाग वहाँ पर दो चीज़ों को लेकर अटका हुआ है, बेचैनी है, समझ नहीं पा रहे हो, गलत क्या हुआ है, सही क्या हुआ है, सही कैसे करना है। बिल्कुल यहाँ पर आपके पार्टनर का जो दिमाग है उसमें भी मैं देख रही हूँ कि बहुत ज़्यादा भीड़ वाली एनर्जी है। <clears throat> चीज़ें इतनी ज़्यादा उलझी हुई है, बातें इतनी ज़्यादा उलझी हुई है, कॉम्प्लिकेशंस इतने सारे हैं, एक तार दूसरे तार से जाकर उलझ गया है। ये व्यक्ति ऐसे दिमाग के साथ क्या फैसले लेगा गाइज, ये व्यक्ति ऐसे दिमाग के साथ ज़िंदगी आगे कैसे बढ़ाएगा। इस व्यक्ति के दिमाग में इतनी परेशानियां मुझे नज़र आती है कि सुकून नाम की तो चीज़ ही नहीं है। हमेशा जब भी माइंड का ये कार्ड आए आप समझ लेना कि इस व्यक्ति की मानसिक हालत, जिसे हम मेंटल हेल्थ कहते हैं, मेंटल हेल्थ बहुत ही नाजुक अवस्था में है। ये व्यक्ति हद से ज़्यादा ही दिमाग पर प्रेशर दे रहा है। मतलब चीज़ें एक चीज़ की नहीं है, प्रॉब्लम एक चीज़ की नहीं है, है ना, दर्द एक चीज़ का नहीं है, बहुत सारी चीज़ें इसका दिमाग सोच रहा है और ऐसे दिमाग से ये व्यक्ति कभी भी कोई अच्छा फैसला नहीं ले पाएगा, ठीक है। तो ये एक मेंटल इश्यू वाली जो है, मेंटल हेल्थ इश्यूज वाली एक बात निकल कर आई है कि ज़्यादा थिंकिंग, ओवर थिंकिंग, हद से ज़्यादा सोचना और कुछ कर नहीं पाना, ये एक बेबसी इनकी जो है नज़र आती है। बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड इनका माइंड है। दूसरा डेथ की एनर्जी आई है, ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड, और ये आपके लिए एक बहुत ही अच्छा न्यूज़ हो सकता है क्योंकि डेथ की एनर्जी बताती है कि आपके साथ रिश्ता खत्म। डेथ की एनर्जी बताती है कि आपका और इनका रिलेशनशिप जो है वो बहुत ही पुराना और ख़ास रिश्ता है, जिसे हम हमेशा कहते हैं पूर्व जन्म वाला रिश्ता या पास्ट लाइफ जो है आप दोनों का रिलेशनशिप हो सकता है। अब एक बात ध्यान दीजिए, इनके यहाँ पर डेथ का कार्ड आया है जो एंडिंग को दिखा रहा है, आपके वहाँ पर वर्ल्ड का कार्ड आया है जो नई बिगनिंग को दिखा रहा है, जो ये बता रहा है कि ये डेथ होना था, ये चीज़ें रुकनी थी, रिश्ता भी रुकना था, रिश्ता खराब भी होना था, कुछ चीज़ें थी जो बैलेंस नहीं थी, कुछ चीज़ें थी जो बिगड़ रही थी, इसीलिए ईश्वर ने जो है इस रिश्ते को अभी के लिए टेम्पररीली इसे जो है स्टॉप करवाया है, रोका है। पर वहां पर चक्र चल रहा है और चक्र जैसे ही अपने सही डिवाइन टाइमिंग पर आएगा, आपके और आपके पर्सन का जो ये टूटा हुआ, बिखरा हुआ, खामोश सा रिश्ता है जिसमें बदलाव की बहुत ज़रूरत थी, ये रिश्ता फिर से क्या हो जाएगा, रिबर्थ हो जाएगा। तो आप समझ रहे हो, आपका साइकिल इसके साथ जुड़ा हुआ है, आपका जीवन चक्र इस व्यक्ति के साथ जुड़ा हुआ है। बीच में आकर जो है एक छोटा सा हादसा हो गया, छोटा सा एक्सीडेंट हो गया, जिसके वजह से रिश्ता खामोश हो गया है। पर यही जो चक्र है अब इसे रिबर्थ में फिर से शुरू कर रहा है। So death is all about rebirth. Death का मतलब ये होता है खत्म हुआ है तो अब इसकी फिर से क्या होगी, न्यू बिगनिंग होगी। पर कैसे होगी, बहुत सारे चेंजेस लाने होंगे इस व्यक्ति में अंदर, क्या इस व्यक्ति के अंदर से चेंजेस आने होंगे, इस व्यक्ति के जीवन में चेंजेस आने होंगे। कुछ इनकी हैबिट्स है, कुछ इनकी आदतें हैं, या आपके अंदर कुछ आदतें हैं जो बुराई से जुड़ी हुई है, उन सारी चीज़ों को बदल कर ही जो है एक अच्छे फॉर्म में, एक नई तरीके से, है ना, बदले हुए अंदाज में ही जो है आप दोनों का रिलेशनशिप फिर से यहाँ पर रिबर्थ होगा। तो एक्सपीरियंस करवाना है, अनुभव करवाना था, कर्मा भी क्लियर करना था। अब ये नहीं पता कि कर्मा इसका आपके साथ जुड़ा था या आपके बुरे कर्मों की वजह से इस व्यक्ति के साथ आपकी जुदाई हुई है, ये क्लियर नहीं है। पर इतना पता चलता है कि आप दोनों एक साइकिल में हो, आप दोनों एक रिबर्थ के प्रोसेस में हो। ट्रांसफॉर्मेशन यहाँ पर बहुत सारी चीज़ों का होने वाला है। तो ये दो एनर्जीज जो है यूनिवर्स ने आपके पर्सन के लिए भेजी है। चलिए अब इस डेक से देखते हैं हम कि ये व्यक्ति जो है सीक्रेटली आपके लिए क्या फील कर रहे हैं।
आपने आपकी तरफ से भी यही निकला था, Ace of Pentacles. Diverted mind, diverted, अपना चेहरा घुमा लेना, आपसे जो है अपना मुंह फेर लेना, कुछ जिम्मेवारियों का वास्ता देकर, कुछ तकलीफ़ों की बातें बताकर अपना जो है जीवन जो है इस व्यक्ति ने कहीं ना कहीं दूसरी तरफ डाइवर्ट किया है, वो नज़र आता है किंग ऑफ वैंड्स के इस कार्ड से। Three of cups, eight of cups. वाह, आप आ गए यहाँ पर गाइस। देखो, डेथ, वर्ल्ड और एम्प्रेस, तीनों कार्ड आज की रीडिंग में है, जो टोटली यही बताते हैं कि जो किस्मत की लकीरें हैं ना आपके और आपके पर्सन की, यहाँ पर तो हंड्रेड परसेंट मैच हो चुका है। ये तो जुदा होने वाला रिश्ता है ही नहीं, ये तो भाग्य की मेहरबानी है, भाग्य देवता मेहरबान है इस रिश्ते में, जो एक दूसरे को जोड़ कर ही रहेगी। एम्प्रेस आपकी एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है, आपको ऐसे महसूस करता है ये व्यक्ति। The fool और बॉटम ऑफ the deck में जो है थ्री ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी आई है। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि इस रीडिंग में आखिर क्या है, इनकी SECRET FEELINGS में क्या है। तो आ, देखो, बॉटम के कार्ड से ही स्टार्ट करते हैं। थर्ड पार्टी वाली रीडिंग निकल कर आई है क्योंकि बहुत ही ऊपर है थर्ड पार्टी की एनर्जी। आ, इस इंसान के मुंह फेरने के पीछे की जो वजह है, आ, इस व्यक्ति ने टोटली आपको आ, आपको आपके बारे में सोचना छोड़ दिया है, आपको ऐसा लगता है। इस व्यक्ति ने आपको समझना छोड़ दिया है, ऐसा आपको लगता है। इस व्यक्ति ने बिना किसी रीज़न के, बिना किसी कारण के अचानक से ही अपना रास्ता बदल लिया, अपना फैसला बदल लिया। इस व्यक्ति ने जो है आपको ऐसा महसूस करवाया कि जैसे ये व्यक्ति कभी आपको जानता नहीं, कभी आपसे मिला नहीं, कभी आपसे प्यार नहीं किया। मतलब जब कोई व्यक्ति अचानक से बदल जाता है, अचानक से आपके बारे में केयर करना छोड़ देता है, तो आपको कितना हर्ट होता होगा। तो वही एटीट्यूड, वही बिहेवियर वैसा ही कुछ ये व्यक्ति अभी आपको प्रदर्शन कर रहा है या आपको दिखा रहा है that I am changed, मैं बदल गया हूँ, मेरे सपने बदल गए हैं, मेरे रिश्ते बदल गए हैं, मेरी ड्यूटीज़ बदल गई है, मेरी जिम्मेवारियाँ बदल बदल गई है। ऐसे जो है एक बेरुखीपन का जो है आपको एक एटीट्यूड ये व्यक्ति शो कर रहा है। और इसके पीछे की जो वजह कारण जो है वो है यहाँ पर थ्री ऑफ पेंटिकल्स। अब आप देखो आ, का, कारण क्या है, कारण है ये, है ना। अब इस पिक्चर में आपको एक व्यक्ति नजर नहीं आएगा, इस पिक्चर में आपको दो, दो से ज्यादा व्यक्ति नजर आ रहे हैं, यानी कि आपके पार्टनर भी है, यहाँ पर दो और भी लोग लोग हैं। तो इसके मुंह फेरने के पीछे के जो सबसे इम्पोर्टेंट मेन कारण है वो है कोई थर्ड पार्टी का होना, है ना, जिसने जो है आपके पार्टनर को आपसे अलग होने पर, आपके बारे में सोचने पर जो है इस व्यक्ति को इतना ज़्यादा कंपेल किया है, इतना ज़्यादा मजबूर किया है कि इस व्यक्ति ने जो है उसे कर दिया। यानी कि आपको जो लग रहा था ना कि फैसला आपके लिए नहीं लिया, जजमेंट का कार्ड है ना, तो जजमेंट का कार्ड इसलिए आया क्योंकि आपके मन में भी ये है कि मेरा पार्टनर मेरा नहीं हो पाया, किसी और का हो गया, मेरा पार्टनर कभी मेरा मेरा सुनता नहीं था, किसी और का इसने सुन लिया, मेरा पार्टनर कभी मेरे बारे में सोचता नहीं था पर इसने जो है दूसरों के बारे में ज़्यादा सोचना स्टार्ट कर दिया। तो मुख्य कारण जो है आप दोनों के अलग होने का थर्ड पार्टी ही नजर आती है, यानी कि पार्टनरशिप कहीं और बन गई, हाथ कहीं और मिल गए, काम कहीं और किसी के साथ कर लिया, आपके साथ का खूबसूरत अच्छा खासा सा मजबूत जो रिश्ता था वो पल भर में जो है इस व्यक्ति ने तोड़ दिया। तो अभी अगर हम देखें तो यहाँ पर नजर आता है कि इस आ, इस तिरछी निगाहों के उस परे अगर हम देखें तो ये व्यक्ति भले ही आपको नज़रअंदाज कर रहा है, क्योंकि ये नज़रअंदाज करने वाली एनर्जी होती है, है ना। तो नज़रअंदाज अगर आपको कर भी रहा है तो इसके नीचे आपकी एनर्जी आई है जो ये बताता है कि मैं इसे चाहे जितना नज़रअंदाज कर लूँ, इससे चाहे जितना अपने से दूर भेजने की कोशिश कर लूँ, ये व्यक्ति खुद भी जानता है दैट ये नहीं कर पाएगा, इससे ये चीज़ें हो नहीं पाएगी, क्योंकि एक फेक फेकिंग कहते हैं ना, दिखावटीपन, दिखावा करना, लोगों के सामने एक और अंदर से कुछ और, तो यही एक जो है फेकिंग यहाँ पर चल रही है, दिखावटीपन यहाँ पर चल रहा है जो व्यक्ति सीक्रेटली आपके लिए महसूस कर रहा है। देखो तुम देखो कि मैं तुम्हें नहीं देख रहा, पर अगर तुम सच में देखोगे तो तुम्हें मेरे अंदर तुम ही नजर आओगे। तो एम्प्रेस की एनर्जी यहाँ पर ये बताती है कि ये व्यक्ति तो कायल है आपका, ये व्यक्ति तो आपके जो है स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी, आपका जो एक मेंटल हेल्थ है, आप में जो सहन सहने की जो हिम्मत है, ताकत है, उस चीज़ों को लेकर ये व्यक्ति एकदम कायल है गाइज। ये व्यक्ति आपको बहुत बहुत ऊंचा सो, सोचता है अपनी ज़िंदगी में, ये आपको बहुत वैल्यू भी देता है। ये व्यक्ति जानता है कि ना मेरे नखरे कोई और सहेगा नहीं, मेरे नखरे, मेरा बोझ कोई और सहेगा नहीं, पर इस व्यक्ति ने मेरे हर नखरों को सर आंखों पर लिया है, मेरी हर गलतियों को माफ़ किया है, मेरी हर छोटी से छोटी भूल को भी इस व्यक्ति ने नज़रअंदाज किया है। यानी कि सहन शक्ति की एक ऐसी मूर्त हो आप जो हर किसी इंसान में ये सहन शक्ति होती नहीं है गाइज, है ना। तो आपका जो एक पिक्चर है इनके ज़िंदगी में, वो पिक्चर एक बहुत ही स्ट्रांग पर्सन की है, जो जिसे जो है गिराना, जिसे ठेस पहुंचाना इतना आसान नहीं है। मतलब आपको जितना भी ठेस कोई पहुंचा भी देना, आप उसका हंसकर सामना करते हो, क्योंकि धरती से जुड़ा हुआ कार्ड होता है। धरती माता जिस तरीके से कितने सारे बोझ को, है ना, हम इंसानों के बोझ को जो है सहती है अपने ऊपर, वैसे ही जो है आपने भी बहुत कुछ इसके लिए सेक्रीफाइस किया है, सहा है, और आपने हमेशा इस व्यक्ति की भलाई के लिए ही ऊपर वाले से दुआएं मांगी है। तो ये व्यक्ति आपको पाकर बहुत खुश है, मतलब दिखा नहीं रहा, एक्सप्रेस नहीं कर रहा कि ये खुश है। ये व्यक्ति आपको अपना एक जो है जीवन साथी के रूप में पाकर, आपको एक पार्टनर के रूप में पाकर ये व्यक्ति मन ही मन अपने आप को बहुत ही ज़्यादा गौरव महसूस करता है, गर्व भी महसूस करता है। वहीं पर मैं देख रही हूँ कि एट ऑफ कप्स आया है और एट ऑफ कप्स बताता है कि क्या अब ऐसा व्यक्ति, है ना, ऐसा सहने वाला व्यक्ति, है ना, इसने हंसकर मुस्कुराकर मेरे दिए हुए सारे गमों को सह लिया, क्या ऐसा व्यक्ति कभी मुझे मिल पाएगा, क्योंकि वो तो मेरी ज़िंदगी से चला जा चुका है। तो एट ऑफ कप्स आपका इनकी ज़िंदगी से दूर हो जाने के एक एहसास को दिखाता है और ये व्यक्ति आपसे अपनी गुप्त भावनाएं यही फील करवाना चाहता है कि देखो आ, मैं हैप्पी नहीं हूँ, मैं खुश नहीं हूँ, मैं बस ज़िंदगी जी रहा हूँ, मैं बस दूसरों के लिए ज़िंदगी जी रहा हूँ, मेरी खुद की खुशियाँ लुट गई हैं, मेरी खुद की खुशियाँ बर्बाद हो गई है, क्योंकि तुम मेरी ज़िंदगी से जा चुके हो और मैं जो है तुम्हें वापस लाना चाहता हूँ, मैं तुम्हें वापस हासिल करना चाहता हूँ, मैं तुम्हें वापस पाना चाहता हूँ। तो ये व्यक्ति थर्ड पार्टी में है, क्योंकि थर्ड थ्री ऑफ कप्स यहाँ पर भी आ गया, थ्री ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पर भी आ गया। जश्न मनाता हुआ आपको नज़र आता होगा फेसबुक पर, पार्टीज़ करता हुआ आपको नज़र आता होगा इंस्टाग्राम पर, रोज़ रोज़ नए नए रील्स डालता होगा, स्टोरी डालता होगा कि खुश हूँ मैं, आ, है ना, मैं पार्टीज़ कर रहा हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ा चुका हूँ, तुम्हारे बिना मूव ऑन हो चुका हूँ मैं। पर क्या इसमें सच्चाई है? क्योंकि आपको वही दिखेगा जो ये आपको दिखाएगा। ये चाहता ही है कि आप वो देखो और आप इनसे नफरत करो, पर आपको मैं बता दूं कि आप उन लोगों में से नहीं हो जो इसके इन बर्ताव को देखकर अपने मन के अंदर इसके लिए कुंठा पालोगे, इसके लिए बुरा सोचोगे। आप तो सहोगे, आप इसके हर हरकतों को सहोगे, क्योंकि आपको ईश्वर ने इतना मजबूत बनाया है और इसके भाग्य से जोड़कर आपको भेजा है, तो आपको सहना ही पड़ेगा, है ना। ये व्यक्ति आपकी कैपेसिटी को नहीं पहचानता। अभी भी मैं बोल रही हूँ कि ये चाहे जितनी हदें पार कर ले, आपको जितना तकलीफ दे दे, जितना मुंह फेर ले, ये व्यक्ति नहीं जानता कि आप कितना पत्थर की तरह आप मजबूत हो, है ना। इसकी छोटी छोटी हरकतें, इसका खुशियाँ मनाना, इसका दूसरों के साथ इंजॉय करना, दूसरों के साथ जो है जाकर पार्टनरशिप करना, ये छोटी छोटी चीज़ें आपके प्यार को हिला नहीं सकती, क्योंकि आपका भरोसा इस रिश्ते को लेकर बहुत ही ऊँचा है, बहुत ही स्ट्रांग फीलिंग है आपकी, ठीक है। तो ये व्यक्ति आपके चले जाने पर जो है गम में भी है, तकलीफ में भी है, पर ये इजहार नहीं करेगा आपसे, दिखाएगा नहीं आपको कि ये ज़िंदगी में आके फील क्या कर रहा है, है ना। ये व्यक्ति तो वही चाहता है है ना, कि जिस तरीके से इसने जो है आपको अलग करवाया या आपको ठुकराया है, ये व्यक्ति चाहता है कि ये व्यक्ति आपको वैल्यू दे। आप इनके लिए भी उतना ही कीमती हो, आप इनके लिए उतना ही वैल्यूएबल है, प्राइसलेस हो, आपकी तरह कोई नहीं है गाइस। इनको ऐसा लगता है कि आपकी तरह कोई है ही नहीं और कोई हो भी नहीं सकता। इतना स्ट्रांग फेथ इस व्यक्ति को आपके लिए है और ये व्यक्ति भी वही चाहता है जो आप चाहते हो कि वैल्यू इस रिश्ते को मिले। आ, शायद इस रिश्ते को वैल्यू नहीं मिल पाई है आ, समाज की तरफ से या फैमिली की तरफ से इस व्यक्ति को या थर्ड पार्टी की तरफ से इस रिश्ते को वैल्यू नहीं मिल पाई है, सम्मान नहीं मिल पाया है। अगर सम्मान मिल पाता तो शायद आज आप दोनों एक साथ होते, पर दो में से एक व्यक्ति निकल कर गया है तो दूसरे व्यक्ति ने यहाँ पर नज़रअंदाज किया है, इस रिश्ते को मुंह फेरा है। पर ये व्यक्ति फिर भी अभी यही चाह रहा है कि रिश्ता जो है फिर से स्टार्ट हो जाए, इस रिश्ते की शुरुआत फिर से हो जाए। अब यहाँ पर देखो, इसके मन की एक इच्छा को मैं बता दूं जो होगी भी, थ्री ऑफ पेंटिकल्स जो यहाँ पर आया है, ये कार्ड बता रहा है हमें कि इस व्यक्ति की अब वापसी में देरी नहीं है। ये व्यक्ति बहुत जल्द, मतलब आ, समय भी आ गया है, देखो यहाँ पर रिबर्थ का समय भी आ गया, उधर आपका साइकिल भी पूरा हो, हो चुका है ऑलरेडी, है ना, क्योंकि सिर्फ वो कार्ड साइकिल का कार्ड आता तो समय चक्र चल रहा है ये दिखता, पर समय चक्र के साथ डेथ का कार्ड आ गया, मतलब साइकिल खत्म। अब जो है नई बिगनिंग का जो है सही समय, डिवाइन टाइमिंग आ चुका है। तो ये व्यक्ति यही कल्पना कर भी रहा है और उस कल्पना को जो है आगे लेकर भी जाना चाहता है। ये व्यक्ति आपके साथ एक बहुत मजबूत रिश्ते की जो है बुनियाद रखना चाहता है, आपके साथ एक नए तरीके से, नए सिरे से, नए अंदाज से जो है ये व्यक्ति आपके साथ पार्टनरशिप भी चाह रहा है और ये होगा भी, क्योंकि ये बहुत जल्द निकलेगा थर्ड पार्टी से। आज मैंने फेसबुक पर भी थर्ड पार्टी की रीडिंग की थी, है ना, और वहाँ पर भी बिल्कुल ऐसी ही चीज़ें निकल कर आई थी कि कोई है जो आपके प्यार से दुखी है। तो यहाँ पर भी वही है कि आपके प्यार को महसूस कर रहा है ये व्यक्ति, है ना, ये व्यक्ति आपके पास आना चाह रहा है और आएगा भी। अब देखो फूल का कार्ड आया है और फूल की एनर्जी यही बता रही है कि एक्शन तो इसे लेना पड़ेगा और ऐसा एक्शन लेना पड़ेगा जो मतलब सारी जितनी भी खुराफाती दिमाग इस व्यक्ति ने पहले लगाया है ना आपसे अलग होने के लिए, आपको अपने से अलग करना करने के लिए, आपको बेवजह हर्ट करके, आपको बहुत ऐसी ऐसी बातें कही है, आपके मन को दुखाकर ये व्यक्ति आपकी ज़िंदगी से गया है। तो अब देखो ये व्यक्ति ऐसी कुछ उपाय या तरकीब लगा रहा है, क्योंकि थ्री ऑफ पेंटिकल्स तरकीब लगाकर थर्ड पार्टी से निकलने की एनर्जी होती है। तो फुल का एक्शन होता है कि मुझे अपना थर्ड पार्टी से कुछ लेना देना, ना फोर्थ पार्टी से कुछ लेना देना, ना किसी और पार्टी से कुछ लेना देना, मेरी पार्टी बस एक है और वो है मेरा एम्प्रेस, यानी कि मैं बस अब एक एक पार्टी के साथ हूँ, मैं बस अब एक इंसान के साथ खड़ा हूँ जो मेरा सब कुछ है, सर्व सर आप मतलब यत्र तत्र सर्वत्र हर जगह पर आप, इस तरीके का जो है ये व्यक्ति अब जो है कोई बहुत बड़ा फैसला, कोई बहुत बड़ा एक्शन जिसको करने के लिए, मतलब आपको भी इसी बात को का डर था ना कि आपका पर्सन आपके लिए कुछ करता नहीं, डरता है, डरपोक है, कावर्ड है, है ना, नाकामयाब इंसान है, दूसरों के लिए मरता है, मेरे लिए कुछ नहीं करता है। तो स्ट्रेंथ का कार्ड आपके यहाँ पर आया था भाई, जो इनकी कमजोरियों को दिखाता है। और आप चाह आपकी चाहत है कि मजबूत बनकर आए, जिगर लेकर आए, मुझे अगर पाना है तो जिगर वाला बनकर आए। तो वही जिगर यहाँ पर फूल का कार्ड दिखाता है कि बेबा बेबाकी के साथ किसी और की परवाह किए बिना, है ना, इज्जत कहाँ गई, है ना, परिवार कहाँ गया, परिवार के इच्छाएं कहाँ गई, क्योंकि कर रहा है ये व्यक्ति, अभी देखो कर रहा है, इनकी गुलामी कर रहा है, इनको खुश करने के चक्कर में है, है ना। पर ये व्यक्ति अब इन सारी चीज़ों को छोड़कर आपके लिए रिस्क लेना, आपके लिए फैसला लेना, आपके लिए कुछ भी कर गुजरना ये व्यक्ति चाहता है और ये लेगा भी। अभी तो इसका दिमागी हालत अगर आप देखो तो बिल्कुल पंचर हालत में नजर आता है, जैसे टायर का टायर पंचर हो जाती है, वो आगे बढ़ नहीं पाता, इसी तरीके से खलबली मची हुई है इस व्यक्ति के दिमाग में। पर डेथ जो है बहुत सारी चीज़ें ट्रांसफॉर्म कर रहा है। सबसे पहले तो डेथ जो है इस व्यक्ति में वो आ, मतलब वो उस कावर्ड एनर्जी से, उस डरपोक एनर्जी से ही डेथ का कार्ड इस व्यक्ति को निकाल रहा है, डेथ की एनर्जी इस व्यक्ति को निकाल रही है, ताकि ये कुछ बलवान, कुछ मजबूत, कुछ ठोस, स्टेबल इस रिलेशनशिप को ऑफर कर सके, ठीक है। तो ये व्यक्ति जो है बिल्कुल सेलिब्रेशन आपके साथ करेगा भी। अभी जो जश्न ये दूसरों के साथ कर रहा है ना, बहुत जल्दी ये वक्त, ये समय ऐसे बदलेगा कि थर्ड पार्टी से निकलकर ये सारे के सारे जो खुशियां है सिर्फ आपके साथ नहीं, हो सकता है कि आपकी फैमिली के साथ ही सेलिब्रेट करे, आप और इनके दोस्तों के साथ जो है ये मिलकर जो है आप दोनों के जीत का जश्न मनाए, आप दोनों के रियूनियन का जश्न मनाए। तो ऐसा जश्न बहुत जल्दी यहाँ पर आ, करना भी चाहता है ये व्यक्ति और होकर भी रहेगा, क्योंकि नई बिगनिंग आ चुकी है, आपका इसके साथ किस्मत जुड़ा हुआ है, ये आ चुका है, और साथ ही साथ ये आपके लिए वो कारनामे करने वाला है जो इस व्यक्ति ने आज तक आपके लिए कभी किया नहीं है, because हमारे पास रीबर्थ ऑलरेडी आ चुका है। तो चलिए देखते हैं कुछ मैसेजेस यहाँ से लेकर। You can do this, बिल्कुल होकर रहेगा गाइज। आप अपने आप को बिल्कुल कमज़ोर मत महसूस करना और कभी मन के अंदर ये मत सोचना कि मुझसे नहीं हो पाएगा, इस रिश्ते को मैं नहीं बचा पाऊंगी, अपने पर्सन को मैं नहीं समझा पाऊंगी, ये थर्ड पार्टी से नहीं निकल पाएगा, कुछ बदलाव नहीं होगा। ऐसा ऐसा कमज़ोर करने वाला जो थॉट होता है इसे अपने दिमाग से प्लीज़ निकाल दो। सब कुछ आपसे है। मैंने कहा ना कि जब ये व्यक्ति आपके लिए ईश्वर ने इस व्यक्ति को चुना हुआ है, है ना, आपने आप में से कुछ लोगों के इस व्यक्ति के साथ बच्चे भी है ऐसा लग रहा है, या प्रेगनेंसी हुई है ऐसा लग रहा है, या बच्चों की चाहत आपकी इस व्यक्ति के साथ थी कभी, है ना। बच्चों के बारे में, भविष्य के बारे में आप दोनों ने प्लानिंग की थी। जो भी है, आप इस व्यक्ति को अपना आधा हिस्सा मान रहे हो और ये आपका आधा हिस्सा भी है, जिससे आपकी मदरहुड भी होने वाली है, जिससे आपके बच्चे भी भविष्य में होने वाले हैं। तो इतना स्ट्रांग आप दोनों का कनेक्शन है। तो ये होप बिल्कुल मत छोड़ना, ये उम्मीद बिल्कुल नहीं छोड़ना कि आपसे नहीं हो पाएगा। आपका ही भाग्य है जो इस व्यक्ति को आपके पास रिटर्न लेकर आ रहा है, समझ गए? तो so you can do this, आप कर सकते हो और आपसे होगा ये। ये कार्ड बहुत आ रहे हैं और सेकंड चांस का जो आज कार्ड आया है ये तो बिल्कुल इसी एनर्जी से मैच हो रहा है कि जब ईश्वर आप दोनों को दूसरा मौका दे रहे हैं, है ना। डेथ का मतलब ही होता है दूसरा चांस, कि एक बार ख़त्म हो गया और फिर से शुरुआत हो रही है, है ना। तो ये मौका तो खुद ईश्वर आपको दे रही है, यूनिवर्स आपको दे रही है, है ना, कर्मा आपको दे रहा है, आपके पर्सन को दे रहा है, ताकि आप दोनों के बीच में फिर से एक अच्छा खासा रीयूनियन हो, आप दोनों एक दूसरे को समझो, सपोर्ट करो, प्यार करो, एक दूसरे को इतना प्यार करो जितना प्यार शायद ब्रेकअप से पहले भी आप दोनों एक दूसरे को नहीं कर पाए थे। तो ये एक मौका ईश्वर आपको दे रही है और इस मौके का आपको भरपूर फ़ायदा उठाना है। ये सिर्फ आपको नहीं बल्कि आपके पर्सन को भी ये मौका यूनिवर्स दे रही है। तो ये होकर ही रहेगा। और यही थी आपके पर्सन की और आपकी सीक्रेट फीलिंग्स। कितना रेजोनेट हो पाया है गाइस, कितना जुड़ पाए हो, कितना समझ पाए हो। अगर आपकी एनर्जीज मैच हुई है तो डेफिनेटली ये भी एक अनजान इंसान की ही एनर्जी है मेरे लिए। जैसे आप हो वैसे ही आपके पर्सन है। जितना आपके लिए बता पाई उतना ही आपके पर्सन के बारे में बता पाई। तो अगर आपके साथ कनेक्ट हुआ है तो प्लीज़ वीडियो पर लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।